दोस्तों, भारत यह पहले ही साफ कर चुका है कि अब से वो देश के हित को ध्यान में रखते हुए ही किसी भी विदेश से जुड़ी नीतियां तय करने वाला है। और जैसा कि मोदी सरकार यह साफ कर चुकी है कि अब उनका सबसे अहम मकसद POK को हासिल करना है, तो भारत सरकार अपनी नीतियां भी उसी को ध्यान में रखते हुए तय कर रही है। जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों कि भारत और रूस के बीच के रिश्ते काफ़ी मजबूत हैं और रूस ने भारत से ये वादा भी किया है कि वो POK को वापस दिलाने में भारत की मदद करेगा। इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए अब भारत ने रूस के साथ अपने रिश्तों को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए कुछ कदम उठाए हैं। जी हां दोस्तों, बता दें कि भारत ने अमेरिका को दरकिनार करते हुए रूस के साथ काफ़ी सारी डील साइन की है। आखिर वो डील क्या-क्या है, इस बारे में हम आगे इस वीडियो में बताएंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों बता दें कि भारत ना सिर्फ रूस से सस्ते दामों पर तेल खरीद रहा है, बल्कि अब भारत रूस से सस्ते दामों पर काफ़ी मात्रा में कोयला भी खरीद रहा है। और इस बार भारत ने रूस से जितना कोयला खरीदा है उसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। दोस्तों बता दें कि आमतौर पर भारत रूस से जितना कोयला खरीदता है, इस बार भारत ने उसे छह गुना ज़्यादा कोयला रूस से खरीदा है, जिससे आगे जाके भारत को अच्छा खासा फायदा होने वाला है। क्योंकि पहले जब भारत ने रूस से ज़्यादा मात्रा में कच्चा तेल खरीदा था तो उसकी वजह से भारत में रहने वाली आम जनता को भी इसका खासा फायदा हुआ था, क्योंकि इसके बाद ही मोदी सरकार ने अचानक पेट्रोल और डीजल के दामों में कटौती करके जनता के लिए राहत का काम किया था। और अब यह कहा जा रहा है कि दोस्तों कोयले की खरीद के बाद भी देश के अलग-अलग सेक्टरों को काफ़ी राहत मिलने वाली है। इसके अलावा यह भी सुनने को मिला है कि दोस्तों भारत के साथ रूस के व्यापारी पेमेंट करने के तरीकों को लेकर भी काफ़ी ज़्यादा उदार है और आसानी से भारतीय रुपयों में ही व्यापार करने को तैयार है। इसके साथ ही भारत को रूस से अच्छा खासा डिस्काउंट भी मिल रहा है और भारत रूस के बीच कोयले का व्यापार लगातार बढ़ता जा रहा है। इसलिए उम्मीद है कि भारत लंबे समय तक इसी तरह रूस के साथ व्यापार करता रहेगा। सिर्फ इतना ही नहीं दोस्तों, तेल और कोयले के अलावा भारत रूस से भारी मात्रा में फर्टिलाइजर्स भी खरीद रहा है, जिसके बाद भारत के किसानों को भी इससे अच्छा खासा फायदा मिलने वाला है। देखा जाए दोस्तों तो अभी पश्चिमी देशों पर कुछ प्रतिबंध लगे हुए हैं, इसलिए भारत और रूस साथ में व्यापार करने के लिए बॉर्डर सिस्टम अपना रहे हैं, यानी कि वस्तु के बदले वस्तु। और इसके तहत भारत रूस से फर्टिलाइजर खरीद रहा है और उसके बदले में वो रूस को उतनी ही कीमत में चाय और ऑटो पार्ट्स सप्लाई कर रहा है। तो दोस्तों जो भारत ने रूस के साथ अपने व्यापार को आगे बढ़ाने का फैसला किया है, उस बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।